नमस्ते दोस्तों, welcome to Yadnya investment academy. मैं हूं मयूर फिरोदिया और टैक्स थर्सडे में आपका बहुत स्वागत है दोस्तों। आज का हमारा टॉपिक है taxation of gift receives on the occasion of marriage. जो भी हमें आ, हमारे शादी के ऊपर गिफ्ट मिलते हैं तो उसके ऊपर taxation कैसा होता है दोस्तों। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि ये जो प्रोविजंस है ये समझना क्यों इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में हिस्ट्री देखेंगे कि जो भी gifts का taxation है उसका हिस्ट्री क्या है, उसके बारे में ये जो उसके बाद में ये जो मैरिज के गिफ्ट के जो प्रोविजंस है एक्चुअल में वो क्या है, हमें क्या क्या Precautions लेनी चाहिए ये जो gifts हम शो करेंगे इनकम टैक्स रिटर्न भरते टाइम, उसके बाद में इसमें डिस्क्लोजर कैसा देना है आईटीआर में, और उसके बाद में कुछ कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है कि जिसके बारे में उसका आंसर जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि ये हमें ये जो कंसेप्ट है या फिर ये जो टैक्स के प्रोविजन है ये हमें जान लेना क्यों ज़रूरी है। तो हम सबको मालूम है कि हमें शादियाँ कितनी पसंद है, इंडियंस लव्स वेडिंग, क्योंकि क्या है कि एक वीक लॉन्ग फंक्शन होता है, हल्दी मेहंदी रिसेप्शन है, उसके बाद में फेरे है, तो और उसके बाद में बढ़िया बढ़िया खाना है, तो हर कोई किसी मतलब जाते ही है शादी में, और उसके साथ में शादी में जाते हैं तो कोई खाली हाथ जाता नहीं है, कुछ ना कुछ gifts वगैरह लेके जाते ही है। और हमारे लिए शादी इतना बड़ा फंक्शन है हमारे लाइफ में एक, तो उसकी वजह से खर्चा भी इतना फुल धमाकेदार होता है शादी में, तो उसके लिए उसका taxation भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो लास्ट वीक ही परिमल सर ने ट्वीट किया था कि जिस हिसाब से एक फोरकास्ट है कि जिसमें लगभग ये वेडिंग सीजन में 38 लाख वेडिंग होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, 38 लाख, और उसमें से जो भी स्पेंडिंग होने वाला है वो लगभग 4 लाख करोड़ के ऊपर है। तो इतना बड़ा स्पेंडिंग हम करने वाले हैं फॉर our weddings, तो उसकी वजह से इसका taxation देखना जरूरी है। और एक इसमें इंपॉर्टेंट ज़रूरी क्या है कि हम न्यूज़ में देखते हैं अगर किसी सेलिब्रिटी की शादी है तो न्यूज़ वाले तो इतने भर भर के उसमें आर्टिकल्स आते हैं कि इसने इतना गिफ्ट दिया, कार दी, घड़ी दी, प्रॉपर्टीज़ दी, तो उसकी वजह से भी हमारे इसमें बहुत सारी एक एंग्जाइटी या फिर ऐसा होता है कि ये एग्जैक्टली क्या है, तो उसका भी चीज़ें हम देखने की ये वीडियो में कोशिश करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले है कि हमें ये गिफ्ट का taxation का आ, मतलब हिस्ट्री क्या है। तो 1958 में जी हाँ गवर्नमेंट ने gift tax एक्ट लाया था कि जिसके हिसाब से गिफ्ट टैक्सेबल होंगे अगर आपको कुछ मिल रहे हैं तो। बट वो एक्ट के हिसाब से ऐसा था कि जो भी जो डोनर है यानी जो गिफ्ट दे रहा है सामने वाले को, तो वो देने वाले के ऊपर टैक्स था। लेट से कि मैंने आपको कुछ गिफ्ट दिया तो उसके ऊपर टैक्स मैं भरूंगा। उसके बाद में 1998 में गवर्नमेंट ने ये जो gift tax है इसको इनएप्लीकेबल कर दिया, मतलब उसके जो प्रोविजंस है वो कुछ एप्लीकेबल नहीं होंगे। तो सरप्राइजिंगली 1998 से लेके 2004 तक कोई भी गिफ्ट के ऊपर taxation इंडिया में नहीं था दोस्तों।
फिर वापस 2004 में फाइनेंस एक्ट 2004 के हिसाब से बजट में इन्होंने लाया कि वापस गिफ्ट के ऊपर हम टैक्स करेंगे। ओके, तो जिसमें बट उसमें एक चेंज उन्होंने ऐसा लाया कि जो भी जिसको गिफ्ट मिल रहा है वो उसके ऊपर टैक्स भरेगा। उसके पहले 1958 में यानी gift tax में कैसा था कि जो गिफ्ट दे रहा है उसके ऊपर टैक्स था, बट 2004 के यानी जो अभी लेटेस्ट जो प्रोविजन चल रहा है उसमें जिसको रिसीवर यानी जो डोनी है उसके ऊपर टैक्स का ये इम्प्लीकेशन आता है दोस्तों। तो उसमें दो तीन प्रोविजंस उसमें डाले थे कि जिसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। एक तो सबसे पहला था कि रिलेटिव, अगर ब्लड रिलेटिव यानी जो क्लोज रिलेटिव है, रिलेटिव के डेफिनेशन के हिसाब से अगर उनके पास में से कुछ भी गिफ्ट आया तो उसके ऊपर कोई भी टैक्स देना हमें नहीं है। दूसरा उन्होंने एक लाया था, मतलब है उसमें प्रोविजन ऐसा कि अगर मैरिज के ऊपर कुछ भी हमें गिफ्ट मिलता है तो भी टैक्सेबल नहीं होगा दोस्तों। तो हमारा आज का टॉपिक है on the occasion of marriage. तो इनकम टैक्स एक्ट के प्रोविजन 56 सबसेक्शन 2 सबसेक्शन 6 के हिसाब से अगर आपको कुछ भी मैरिज के लिए अगर कुछ भी गिफ्ट मिलता है तो वो पूरा के पूरा टैक्स एग्जाम्प्ट होता है दोस्तों। मतलब किसी भी अमाउंट का होने दो, किसी के पास से भी होने दो, अगर वो अगर आपको आपके मैरिज के लिए मिल रहा है तो पूरा के पूरा टैक्स एग्जाम्प्ट है। आपको कैश मिलने दो, आपको ज्वेलरीज मिलने दो, आपको बाकी हाउस होल्ड आइटम्स मिलने दो, प्रॉपर्टी मिलने दो, कार्स मिलने दो, कुछ भी है तो अगर आपको अगर on the occasion of marriage मिल रहा है तो उसके ऊपर हमें कोई भी टैक्स देना जरूरी नहीं है दोस्तों। तो अगला पॉइंट है कि ये हमें गिफ्ट मिल रहा है बराबर है, बट इसके लिए Precautions हमने क्या लेनी चाहिए दोस्तों। तो सबसे पहले मतलब अभी ये क्या है कि ये तो कहाँ पे एक्ट में डिफाइन किया हुआ नहीं है, बट Precautions हमने क्या क्या लेनी चाहिए कि जिस हिसाब से जो भी सुप्रीम कोर्ट के वगैरह के जजमेंट जो आए हुए हैं, ट्रिब्यूनल के जो भी जजमेंट्स आए हैं, तो इस हिसाब से क्या है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपके पास में आके पूछ सकता है कि ये इसका जेन्युइननेस प्रूव करिए आप कि ये जो आपको गिफ्ट मिला है ये एक्चुअल में गिफ्ट है कि नहीं, तो क्या आपके पास में डॉक्यूमेंटेशन है और आपका उसका रिलेशन क्या है, तो ये सब चीज़ें पूछ सकती है, किसके पास में से आया है, क्या कितने अमाउंट के लिए आया है वगैरह वगैरह। तो उसके लिए क्या है कि आपके पास में प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए। तो ऐसा कुछ भी रिलेवेंट ऐसा कुछ इसके लिए कुछ चेकलिस्ट नहीं है कि क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन उसमें होने चाहिए, बट प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होने चाहिए टू प्रूव कि ये गिफ्ट है और ये हमें आ, मतलब ये हमें मैरिज के ऊपर मिले हैं दोस्तों। तो अब देख लेते हैं कुछ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं कि उसके लिए क्या क्या हमारे आंसर्स है कि जैसे कि, कि ऐसा कुछ थ्रेशोल्ड है कि जो जिसके ऊपर मतलब कि जिसके ऊपर अगर गिफ्ट आया तो ही टैक्सेबल होगा मैरिज के लिए, तो नहीं। तो कितना भी अब कोई भी थ्रेशोल्ड का लिमिट नहीं है, कितना भी अमाउंट यानी कितने भी अमाउंट का गिफ्ट आपको अगर मैरिज के ऊपर आता है तो वो पूरा का पूरा एग्जाम्प्ट होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है कि गिफ्ट किसे मिलना चाहिए।
जी हाँ दोस्तों, कि जिसकी शादी है उसको मिलना चाहिए या फिर उनके पेरेंट्स है उनको मिला तो भी आ, मतलब ये प्रोविजन क्या बोलता है? तो प्रोविजन के हिसाब से अगर आ, मतलब प्रोविजन ऐसा कुछ उसमें एक्ट में दिया हुआ नहीं है, बट अगेन कि जो भी जजमेंट्स वगैरह आए हैं तो उस हिसाब से जिसकी शादी है यानी जो कपल है लड़का लड़की, अगर दोनों के दोनों को अगर गिफ्ट मिलते हैं तो ही वो एग्जम्प्ट होते हैं। अगर उनके पेरेंट्स को मिलते हैं या फिर किसी रिलेटिव को मिलते हैं तो वो एग्जम्प्ट नहीं है दोस्तों। तो उसकी वजह से आप ध्यान रखिए कि जो भी आपको हमें गिफ्ट मिल रहे हैं वो एग्जम्प्ट कभी है जब वो अगर जिसकी शादी है वो कपल को ही अगर गिफ्ट मिलते हैं तो ही ये एग्जम्प्ट है। अगला इंपॉर्टेंट ये है कि on the occasion of marriage का कोई डेफिनेशन है क्या? मतलब क्या है कि लेट्स से कि आ, मुझे जो गिफ्ट मिल रहा है वो अगर शादी के दिन ही मिला तो ही एग्जम्प्ट होगा क्या? अगर मुझे वो गिफ्ट मिला संगीत में मिला, मुझे वो गिफ्ट कुछ हल्दी इसमें मिला या फिर विदाई के टाइम मिला लड़की को, तो उसके ऊपर क्या होगा? तो अगेन ये एक्ट में कोई डिफाइंड नहीं है, बट जो भी जजमेंट्स आए हैं उसमें ऐसा मेंशन किया हुआ है कि on the occasion of marriage मतलब क्या कि मैरिज के रिलेटेड आपको मिलना चाहिए, मतलब संगीत या फिर जो विदाई है या फिर फेरे है, ये बाकी सब चीज़ें हैं, ये रिलेटेड टू आपके मैरिज है, तो उसके ऊपर भी जो भी गिफ्ट मिलते हैं वो पूरे के पूरे एग्जम्प्ट होते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि खाली आपको अगर मैरिज के दिन ही आपको गिफ्ट मिले तो ही एग्जम्प्ट हो गए, ऐसा नहीं है। ऑन द ओकेजन मतलब जो रिलेटेड मैरिज के साथ में कि बाकी के भी दिन है तो उस हिसाब से अगर आपको गिफ्ट मिले तो वो भी एग्जम्प्ट होंगे दोस्तों। तो अगला पॉइंट है कि अगर हमें जो ये गिफ्ट मिल रहे हैं तो इसके ये जो गिफ्ट है इसमें से अगर कुछ हमें इनकम जनरेट होता है तो उसका क्या, कि जैसा कि हमें जो गिफ्ट मिलते हैं ये प्रोविजन के हिसाब से एग्जम्प्ट है, बट उसके ऊपर से अगर कुछ इनकम आता है, लेट से कि मुझे मेरे शादी में हाउस प्रॉपर्टी गिफ्ट मिली, अगर मैंने वो अगर उसमें से अगर मुझे कुछ रेंट आता है तो वो एग्जम्प्ट नहीं है, वो रेंट मेरा इनकम माना जाएगा और उसके ऊपर मुझे टैक्स भरना पड़ेगा दोस्तों। सिमिलरली और भी कुछ जो जो गिफ्ट आते हैं तो उसके ऊपर अगर मैं मुझे कुछ इनकम जनरेट होता है तो उसके ऊपर जो इनकम जनरेट होगा वो पूरा के पूरा टैक्सेबल होगा, उसमें कोई एग्जम्पशन का लिमिट कुछ भी नहीं है दोस्तों। अगला हमारा पॉइंट है लास्ट वाला कि इसका डिस्क्लोजर आईटीआर में देना जरूरी है क्या दोस्तों? जी हाँ, इसका आईटीआर में डिस्क्लोजर देना आ, मतलब मैंडेटरी तो नहीं है, बट हमारे पास में से एक एडवाइस है कि आप वो डेफिनेटली हम आपके आईटीआर में इसको डिस्क्लोज करिए। अंडर एग्जम्प्ट इनकम के शेड्यूल में आप एनी अदर के हेड में आप ये डिस्क्लोजर जो भी हमें गिफ्ट आई है तो उसके ऊपर जो भी अमाउंट है वो वहाँ पे आप डिस्क्लोजर करिए। और उसके बाद में कि जो भी आपको अगर गिफ्ट कुछ आते रहेंगे तो उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करिए कि किसके पास में से ये गिफ्ट आ रहे हैं, कौन से फॉर्म में आ रहे हैं वगैरह वगैरह दोस्तों। तो आई होप कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा कि जिसमें हमने बात की कि ये जो हमें वेडिंग के ऊपर गिफ्ट मिलते हैं तो इसका taxation देखना क्यों ज़रूरी है, क्या-क्या प्रोविजंस है, उसकी हिस्ट्री क्या है और हमने क्या-क्या Precautions लेने चाहिए दोस्तों। तो इसके बारे में आपको और भी कुछ क्वेश्चंस रहेंगे तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिए और ऐसे वीडियोस के लिए बने रहे Yadnya Investment Academy के यूट्यूब चैनल पे। धन्यवाद दोस्तों।